दोस्तों, जब आप कोई बुक पढ़ रहे होते हैं जिसके अंदर बहुत सारे डायग्राम बने हुए होते हैं, उन सभी डायग्राम के नीचे उनकी कुछ इंफॉर्मेशन लिखी हुई होती है, वह इंफॉर्मेशन कैप्शन कहलाती है। MS Word के अंदर दोस्तों कैप्शन को कैसे यूज किया जाता है ये आज हम पढ़ेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र भास्कर स्वागत करता हूं आपका R Kay Educational YouTube channel में। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना तथा साथ आने वाले बेल आइकन पे जरूर प्रेस करना, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो दोस्तों यहाँ देखो दोस्तों यहाँ पर हमने कोई डॉक्यूमेंट टाइप किया पहले से ही जिसमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच में डिफरेंस बताया गया है। अब इस डिफरेंस के साथ साथ देखो दोस्तों इसके अंदर डायग्राम के द्वारा भी उस चीज को समझाया गया है। हर एक चीज के नीचे उसका डायग्राम बनाया गया है, डायग्राम के द्वारा उस चीज को explain किया गया है। डायग्राम के द्वारा दोस्तों वो चीज इजीली हमारे समझ में आ जाती है, इसलिए हमने इसके नीचे डायग्राम बनाए हुए हैं। अब इन डायग्राम के नीचे हमें क्या लगाना है दोस्तों, हमें कैप्शन लगाना है। यहाँ से देखो दोस्तों आपको दिखाई नहीं दे रहा है, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ। ये देखो दोस्तों यहाँ पे इंसर्ट कैप्शन लिखा हुआ है। अब इसके अंदर क्या होगा, अब हम इसको कैप्शन को कैसे इंसर्ट करेंगे वो देखो दोस्तों। अब देखो मैं इसको थोड़ा सा वापस करता हूँ। अब देखो हमें इस इमेज के नीचे इसका कैप्शन ऐड करना है, तो हम यहाँ पे क्लिक किया माउस से और इस देखो यहाँ पे हम जगह बना ली। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, इंसर्ट कैप्शन पे जाते हैं और ये देखो थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ। ये देखो यहाँ पे कैप्शन संख्या वन लिखी हुई है। देखो ये हमारा पहले से बनाया हुआ है, हम इसको क्या कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं। ये देखो यहाँ पे कुछ और भी बने हुए हैं जिनको भी हम क्या कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं। ये देखो, ये देखो अब बाय डिफॉल्ट हमें ये तीन चीजें मिलती है यहाँ पे, इक्वेशन, फिगर और टेबल, ये तीन मिलती है। अगर आपको इनमें से कोई चाहिए तो आप इसको रख सकते हो, या फिर अगर आपको अपना ही कोई कैप्शन ऐड करना है तो वो भी आप कर सकते हो। जैसे यहाँ पे आओ न्यू पे, और न्यू पे आने के बाद यहाँ पे आप अपने कैप्शन का नाम लिख सकते हो, जैसे पेज नंबर या फिर डायग्राम नंबर, कुछ भी जो आप यहाँ से ऐड करना चाहो वो कर सकते हो। आप यहाँ में हिंदी में कुछ लिखना चाहते हो तो दोस्तों यहाँ पर हिंदी डायरेक्टली टाइप नहीं होगी, कोई कुछ भी आप जैसे टाइप करोगे वो किसमें आएगा, इंग्लिश में ही आएगा। और, और यहाँ पर आपका कृतिदेव का जो फॉन्ट है वो भी वर्क नहीं करता दोस्तों। इसलिए देखो दोस्तों मैं एक बार आपको, अगर आपको यहाँ पर हिंदी में कुछ टाइप करना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको गूगल के अंदर जाकर के वहां पे जैसे आप इंग्लिश टू हिंदी कन्वर्टर के अंदर चले जाएंगे और वहां पे देखो जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूं क्या, जैसे यहाँ पर मैंने डायग्राम नंबर लिख दिया और यहाँ पे देखो आरेख संख्या आ गया, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर ला करके मैं क्या कर देता हूँ उसको पेस्ट कर देता हूँ दोस्तों। ये देखो आरेख संख्या आ गया, अब मैं इसको ओके कर देता हूँ। यहाँ पे आरेख संख्या हमारा आ चुका है, ये देखो आरेख संख्या आ गया। अब इसको मैं क्या कर देता हूँ, ओके कर देता हूं। मैंने आरेख संख्या ही लगाया था वन टू थ्री, ये अपने आप देगा नंबर उसको। तो हमने यहाँ पे क्या किया, ओके किया, ओके करते ये देखो आरेख संख्या वन आ चुका है। अब आप इसको जैसे भी आप अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग इसको सेट कर सकते हो, जैसे आपको बीच में लगाना है, जहां कहीं भी आपको इसको यूज करना वहां पे आप इसको लगा सकते हो। फिर हम नीचे बढ़ते हैं तो नीचे आते हैं तो हमारे पास देखो जैसे हमारे पास है what is computer, what is computer software in Hindi, computer software किसे कहते हैं। फिर उसके नीचे देखो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का एक डायग्राम बना हुआ है। तो उसके नीचे देखो हमें अगर यहाँ पर भी आपको कैप्शन ऐड करना है तो आप कहाँ जाओगे, इंसर्ट कैप्शन के अंदर जाओगे और ये देखो आरेख संख्या टू ऑटोमेटिकली आ गया। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, केवल ओके करना है। ये देखो आरेख संख्या टू आ गया। अभी आरेख संख्या टू थ्री फोर ये ऑटोमेटिक देगा ये। फिर आप देखो नीचे आओ, हमारे पास और डायग्राम आए, जैसे यहाँ पर आए हम और यहाँ पर आके हमने क्या किया, वापस हम कहाँ गए, इंसर्ट कैप्शन के अंदर गए और ये देखो डायग्राम संख्या थ्री लिखा हुआ है हमारे पास। तो हम क्या करेंगे, अब इसको ओके करते हैं। ये देखो डायग्राम संख्या थ्री आ गया। ये ऑटोमेटिक करेगा, अब इनके डायग्राम्स के नंबर जो है ना वो ऑटोमेटिक ऐड करेगा। ये देखो जैसे यहाँ आ गए हम, यहाँ आने के बाद में हमने क्या किया, इंसर्ट कैप्शन और डायग्राम संख्या फोर आ गई, जैसे आरेख संख्या फोर आ गई, इसको हमने ये आ गई। फिर उसके बाद में जैसे ये नीचे जॉयस्टिक है, इसके नीचे जैसे हमें कोई कैप्शन ऐड करना है तो यहाँ से हम रेफरेंस टैब के अंदर जाएँगे और कैप्शन के अंदर किया और ये देखो ये हमारा कैप्शन नंबर कौन सा हो गया, फाइव हो गया। अब देखो हमने आरेख संख्या फाइव आ चुका हमारा, हमने फाइव कैप्शन इसके अंदर यूज किए दोस्तों। अब हम क्या चाहते हैं, ये हो गया हमारा क्या इंसर्ट कैप्शन हो गया। अब उससे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो देखो उसके अंदर क्या लिखा हुआ है, insert insert a table of figures into the document. अब देखो यहाँ पे आपको देखो मैं बताता हूँ आपको, जैसे आप यहाँ ऊपर ही ऊपर आए हुए हो और हमें क्या चाहिए इस पेज के अंदर यहाँ पे इसका इंडेक्स चाहिए पूरा, कितने हमने आरेख बनाए हैं इसके अंदर या डायग्राम बनाए हैं, वो डायग्राम कौन से पेज पे बनाए हुए हैं, वो सभी हमें इंडेक्स चाहिए हमें। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर के अंदर चले गए और वहाँ से देखो ये हमें टेबल का सिंटेक्स दिखा रहा है कि आरेख संख्या फर्स्ट है जो कि हमारे सामने क्या आएगा टेक्स्ट वन, फिर आरेख संख्या टू है वो कितने पे है, थ्री पेज पे है। फिर ये देखो अगर आपको जैसे क्या करना है, अगर आपको ये पेज नंबर हटाने हैं तो उसके लिए आप क्या करोगे, शो पेज नंबर को अनसेलेक्ट कर देना। ये देखो केवल यही आएँगे आपके। फिर अगर आप चाहते हो क्या कि मेरे को ये बीच की जो डॉट डॉट लाइनें हैं ये नहीं चाहिए, ये नंबरिंग है ये इनके पास ही आ जाए, तो उसके लिए क्या करोगे आप, इस पे इसको अनसेलेक्ट कर दोगे। फिर दोस्तों अगर आपको जैसे हमें ये डॉट डॉट आए हुए हैं, ये डॉट की जगह में क्या चाहिए, डैश चाहिए, तो ये देखो डैश आ गए। और अगर आपको लाइन चाहिए तो ये देखो लाइन आ गई। जो भी यहाँ से आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ से चूज कर सकते हो। फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या फॉर्मेट, इसका जो लिखने का जो फॉर्मेट है वो देखो, ये देखो हम क्लासिक करते हैं, ये देखो क्लासिक में कुछ चेंज होगा। फिर हम क्या करते हैं, हम जैसे सेंटर्ड करते हैं इसको, ये बीचों बीच आ गया देखो। फिर हम क्या करते हैं, इसको फॉर्मल करते हैं, ये फॉर्मल में आ गया। तो जो भी आपको सुटेबल लगे आप वो कर सकते हो यहाँ से। जैसे मैंने फ्रॉम टेम्पलेट कर दिया इसको। फिर उसके बाद में नीचे कैप्शन लेबल, कि कैप्शन का लेबल कैसा होना चाहिए, तो हमने कौन सा किया था, आरेख संख्या का, तो ये हमने आरेख संख्या यहाँ पे लगा दिया। फिर ये देखो इधर इनके क्या बने हुए हैं, ये Hyperlink बने हुए हैं। तो देखो मैं इसको क्या करता हूँ, ओके कर देता हूँ यहाँ से। ओके करते ही हमारा क्या हुआ, इंडेक्स बन के हमारा तैयार हो चुका। आरेख संख्या फर्स्ट कितने नंबर पेज पे है, थ्री नंबर पेज पे। आरेख संख्या टू है वो फोर नंबर पे। ये देखो दोस्तों अलग अलग आरेख हमारे अलग अलग पेज पे शो करने लग गया। और देखो हमारा टेक्स्ट कितने नंबर पेज से, टू नंबर पेज से स्टार्ट हो गया। हम इसको थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। अभी देखो आपको जहाँ पे आप देखना चाहो उसको देख सकते हो। अब हम क्या करते हैं, थोड़ा सा इनको हमने जूम किया, जूम करने के बाद देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, जैसे ही मैं इसके ऊपर आता हूँ देखो क्या लिखा हुआ है, control plus click to follow link. आप कंट्रोल को क्लिक करो और लिंक को क्या करो, फॉलो करो। तो देखो जैसे मैंने कंट्रोल की को दबाया, प्रेस करते ये देखो शॉर्ट हैंड का साइन बन गया। अब माउस के लेफ्ट बटन से क्लिक करो, ये देखो आरेख संख्या फर्स्ट पे आ गए आप। फिर आप क्या करोगे, अब वापस ऊपर जाओगे और जाने के बाद जैसे फाइव नंबर आरेख संख्या पे आए हम और कंट्रोल की को प्रेस किया और लेफ्ट की ओके की, देखो माउस, ये देखो आरेख संख्या फाइव पे आ चुके हम। ये है दोस्तों क्या Hyperlink होते हैं। और इन Hyperlink के ऊपर हमारा पहले से भी एक वीडियो बना हुआ है जहाँ से आप जाकर के इसको देख सकते हो।
अब देखो जैसे मुझे क्या करना है, जैसे मैं फाइव नंबर का जो आरेख है हमारा उसको मैं क्या कर देता हूं, हटा देता हूं। ये देखो अब हमारे आरेख संख्या कितने बचे हैं, फोर तक ही बचे हैं, लेकिन अभी भी हमारा इंडेक्स कितने शो कर रहा है, आरेख संख्या फाइव शो कर रहा है। इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, टेबल को अपडेट करना पड़ेगा। अब देखो दोस्तों, अब इस टेबल को अपडेट करने के लिए हम क्या करेंगे, एक बार इस टेबल के बीचों बीच कहीं पर भी आप एक बार माउस से ओके कर देना और उसके बाद में हम कहाँ जाएंगे, हम जाएंगे देखो दोस्तों ऊपर अपडेट टेबल के अंदर और इधर इसके ऊपर क्लिक करेंगे। देखो हमारे सामने क्या है, अपडेट पेज नंबर ओनली या फिर अपडेट एंटायर टेबल, कि आपको पेज नंबर को अपडेट करना है या एंटायर टेबल को अपडेट करना। तो हमने क्या कर दिया, एंटायर टेबल को ही हम क्या कर देंगे, अपडेट कर देंगे। और ये देखो दोस्तों हमारे कितने बच गए, अब फोर बच गए, क्योंकि हमने एक आरेख के नीचे से हमने उसका आरेख संख्या नंबर हटा दिया था। अब हमारे पास टोटल आरेख संख्या कितने बचे हैं, फोर ही बचे हैं। ये देखो दोस्तों ये होता है हमारा कैप्शन, कि हमने किसी डॉक्यूमेंट में कैप्शन को कैसे इंसर्ट किया, कैसे उसके अंदर हमने इंडेक्स को क्रिएट किया, कैसे उसके अंदर हमने captions को अपडेट किया है। ये था हमारा कैप्शन का पूरा। फिर उसके आगे इसके अंदर क्या आता है, Cross-reference आता है। तो Cross-reference का ऑलरेडी दोस्तों हमने Hyperlink, Cross-reference और Bookmark के ऊपर तीनों टॉपिकों के ऊपर हमने एक वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक जरूर करना और जितना हो सके इसको अपने दोस्तों के पास शेयर करना। तो चलिए दोस्तों जल्द मिलते हैं एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।